नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील शर्मा आपका raksham tech में स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे CCTV auto record problem. Friends, आपकी cctv camera की रिकॉर्डिंग अगर कंटिन्यू नहीं होती है तो ये auto record की प्रॉब्लम है। फ्रेंड्स, इसे सोल्व करने के लिए सबसे पहले आपको एडवांस सेटिंग में जाना पड़ेगा dvr में। फ्रेंड्स, एडवांस सेटिंग में जा कर के आपको ओवरराइट को जो है इनेबल करना पड़ेगा। ओवरराइट को इनेबल करने के बाद फ्रेंड्स आपकी ये जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। फ्रेंड्स, ऑटो cctv record की प्रॉब्लम बहुत ही आम है, काफ़ी सारे लोग जो हैं इसे फेस करते हैं जो cctv यूज़ करते हैं। फ्रेंड्स, इस प्रॉब्लम के अंदर आपकी जो cctv रिकॉर्डिंग है वो कंटिन्यू नहीं होती है। 10 दिन 20 दिन जो भी उसका रिकॉर्डिंग पीरियड होता है, रिकॉर्डिंग कंप्लीट होने के बाद हमें जो है उसे मैनुअली फॉर्मेट करना पड़ता है, पिछली रिकॉर्डिंग को डिलीट करना पड़ता है, तब जाके नेक्स्ट रिकॉर्डिंग स्टार्ट होती है, जो कि काफ़ी परेशानी वाली बात होती है। तो फ्रेंड्स, इसे सोल्व करने के लिए पहले ही बता चुका हूँ। सबसे पहले तो आपको जो है ओवरराइट को इनेबल करना है एडवांस सेटिंग में जा करके। अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती है तो सेकंड स्टेप में फ्रेंड्स आपने जो dvr की सेटिंग्स हैं उनको डिफ़ॉल्ट करना पड़ता है, फैक्ट्री रीसेट उसे करना पड़ेगा आपको, तो आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। dvr को रीसेट करने के बाद एक बार अपनी हार्ड डिस्क को भी आप प्लीज़ फॉर्मेट कर लीजिएगा, फिर आपकी cctv auto recording में किसी तरह की कोई परेशानी नहीं आएगी। फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करना और हमारे चैनल raksham tech को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फ्रेंड्स, हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.